तो मेरा अगला सवाल यही था कि क्या आप randomly अपनी photo share कर देता है किसी को भी या फिर पता क्या होता है Facebook पे बहुत लोगों को आदत होती है अपनी घर की pictures डालने का जब आपको कोई friend request बेजता है और आप उसे randomly accept कर लेता हो न तो वो photos भी access कर लेता है तो वहाँ पर होती है समस लेकिन एक bunch of people ऐसे होंगे जो कि यह काम करते होंगे और यहीं से समस्या पैदा होती है अगर आप किसी भी random बंदे से friend request आप access accept कर लेते हो उसके बाद उनसे photo share करते हो फिर बात इतनी लंबी आगे तक बढ़ जाते कि आप लोग intimate videos भी share करते हो तो वहाँ पर होती है समस्या कि बहुत अची बात है अगर आप लोग लिख रहे हैं तो बहुत जरे लोग इसके लिए aware है बहुत अची बात है लेकिन आज के session को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो अगली बार ऐसा कुछ भी होता है तो आप लोगों और जादा सचेत रहेंगे और आप लोगों को हमे कि परसनल फोटो शेर करनी है और ना ही किसी को intimate वीडियो या ऐसी फोटो शेर करनी है जो की बहुत परसनल होती है नहीं करनी है अब इसके बारे में parents तो बात नहीं करने वाले अगर आप parents हो जाके पूछोगे मतलब क्या ही बताऊँ बहुत अच्छी बात अगर आपके parents ऐ जो कि खुले दिमाग के हैं, तो वो आपसे discussion करते हैं, तो ऐसा करना चाहिए, लेकिन थोड़ा है नहीं, conservative महोल है, बट फिर भी जिनके parents ऐसे हैं, जो कि इस बात को समझते हैं, कि बच्चों बच्चे फस नहीं जाए, उससे पहले उनसे बात कर ली जाए, तो वो बहुत अच आपसी बात है.